लास्ट क्लास पे हमने question number 11 तक कर लिया था तो आज का हमारा target क्या है आज हम question number 12 करेंगे उसके बाद चलेंगे next exercise के concept सीखने तो next exercise के जो concepts होंगे वो midpoint theorem और उसका converse तो ये दो theorem हम आज practice करेंगे अगली class पे 8.2 खतम करके हमारा quadrilaterals निपट जाएगा बिना देर किये हम question number 12 से start करते हैं देखो बहुत जादा important है ये question last time मैं चाहता तो इसको करवा सकता था ठीक है but मैंने सोचा इसको fresh day पे करेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि इतना important question last के 5 minutes 10 minutes में नहीं करना चाहिए तो इसलिए मैंने इस question को आज के लिए छोड़ा है क्योंकि day हम start करें इस question से समझो बहुत जादा important है कोई लिखेंगे कोशिश ना करें ABCD is a trapezium in which AB is parallel to CD तो पहले figure में marking start हो गई है AB और CD parallel है ये trapezium है and AD is equal to BC कोई मुझे बताए ऐसे trapezium को क्या बोलते है तो आइसो से लिखेंगे आपके आपके आड फिर से अजीपी हो गई यह से ऐसे प्लेर निया है तो isosilus trapezium समझ गया है ऐसा trapezium जिसमें एक pair parallel हो और दूसरा pair equal हो isosilus trapezium का मतलब क्या होता है a quote letter in which one pair of opposite sides parallel है and isosilus trapezium इसमें non-parallel sides equal है तो ये हमारा isosilus trapezium है तो ये सारी properties मैंने लिखवा रखिए है पैरलल साइट्स पे जो एंगल है वो इकल होते हैं, डाइगनल से इसमें इकल होते हैं, तो इस बार इन तीनों प्रोपर्टीस को हम प्रूफ करने वाले हैं, ओके, चलो, देखो, तो सबसे पहले लिखते हैं, गिवन, इन क्वाद्रिलाटरल, A, B, C, D, सबसे पहले, A, B is parallel to C, D, A, D is equal to B, C, टू प्रूफ में ये चार पार्ट्स हैं, ठीक है, टू प्रूफ में ये चार पार्ट्स हैं, तो देखो, इस क्वेश्चन में क्या है, हमारे पास कोई भी parallelogram नहीं है, हमारे पास कोई भी parallelogram नहीं है, तो इस question में होगा construction, चूँकि सारी properties हमने parallelograms के लिए पढ़ी हैं, तो इस question में parallelogram बनाने के लिए हम करेंगे construction, देखना कैसी construction होगी, C से एक line draw करेंगे parallel to D, A, इस तरीके से, C से line draw किया parallel to D, A, और A, B को आगे extend करना है, ऐसे, मार लिया, यह दोनों जो lines हैं, वो P पे meet करती है, construction note down करते हैं, construction, draw, C, P parallel to A, B, A, B नहीं, A, D, C, P parallel to D, A, लिखें, C, P parallel to D, A, meeting, A, B extended, at P, C, P हमने parallel draw कर लिया है, किसके, D, A के, यह A, B के extended पार्ट को P पे meet करता है, देखो आगे, proving, सबसे पहले, A, P parallel to CD, सबको देख रहे हैं, A, B अगर parallel है CD, के, तो उसका extended पार्ट भी parallel होगा, and A, D parallel to C, P, तो इसको मिला के क्या result लिख सकते हो, कोई बताएगा, CD is parallel to A, D, CD is parallel to A, D, A, D, C, P, quadrilateral को observe करो, अगर मैंने यह लिख दिया, तो क्या बनेगा, सब्सक्राइब, यह बोथ pair of opposite sides parallel हो गई, so, ADCP is a parallelogram, यहां तक कोई परिशानी नहीं है, तो अब अगर यह parallelogram है, बहुत सारी properties इसमें associate हो गई, क्या-क्या properties हैं, वो देखो, कुछ relation लिखता हूँ मैं, angles के parameter, देखो, यह angle 1 ले लिया, इसको 2 ले लिया, इसको 3 ले लिया और इसको 4 ले लिया, अभी assume कर रहे हैं अंगल को, और angle 1, 2, 3, 4 नहीं हम बाग करेंगे, तो सबसे पहले, AD और CP हो गए equal, क्यों, opposite sides of parallelogram, AD और CP equal हो गए, और इसने AD और BC equal दे रखा है, यह given था, इन दोनों को जब combine करोगे, तो क्या result मिलेगा, BC equal to CP, तो यह BC और यह CP equal भी हो गया, अब BC से equal हुआ, BCP कौन से triangle बन गया, आइसोसिलस बन गया ना, तो इसका result क्या हुआ, triangle BCP is isosilus, अब आइसोसिलस अगर हो गया, यह बना लिया, फर्स्ट एक्वेशन, अंगल 1 और अंगल 2 इक्वेल, क्यों प्रॉलम नहीं किसी को, आगे देखो, कोई मुझे अंगल 2 और अंगल 3 में रिलेशन है, बता सकता है कोई, क्या रिलेशन है, इनका sum 180 होगा, क्यों होगा परी, सुर बेकोज यह लीनियर पेर, पुरा लिखोगे, लीनियर पेर, यह लीनियर पेर है, एक्वेशन नमबर 2, कोई मुझे अंगल 1 और अंगल 4 में रिलेशन बता सकता है, सुर नहीं क्यों होगा, सर्च, यह एट अच्च अंगल उफ प्र अंच्डू के सतरी है, इसको लेशन है, यह तो को अंटीरियर अंगल लिख सकते हो, जैसे अंगल 1 और अंगल 4 कैसे अंगल्स हैं, आपऌन्टीरियर है, यहादे है हैं, को अंटीरियर? तो एंगल 1 प्लस एंगल 4 180 के दो रीजन्स हो सकते हैं एक तुम लिखो को इंटिरियर एंगल्स या फिर लिखो एड़ेसेंट एंगल्स ऑफ पैरलेलो ब्राम तो मैं लिखता हूं को इंटिरियर एंगल्स इसको बना लिया equation number 3 अब देखते रहे ना बस रेजल्ट आने शुरू हो गए equation 2 और 3 को equate करेंगे क्योंकि दोनों का RHS क्या है equal है from equation 2 and 3 देखना LHS दोनों के equate कर रहे है angle 2 प्लस angle 3 equal to angle 1 प्लस angle 4 अब equation 1 में बोल रहा है angle 1 angle 2 equal angle 1 angle 2 हमने काट लिया इनके कटने का reason क्या है angle 1 equal to angle 2 है तो जो बच गया हो क्या है angle 3 equal to angle 4 अब इसको ABCD में बात कर लो angle 3 और angle 4 तो angle 4 का मतलब angle A लिख सकते हो और angle 4 का angle 3 का मतलब angle B लिख सकते हो यह first part प्रूव हो गया समझ में आया सबको इस सब्सक्राइब कर लिया next part देखो second part अब मुझे कोई फिर से बताए angle A प्लस angle D कितना होना चाहिए और angle B प्लस angle C कितना होना चाहिए इन्टिरियर आपोज़े आइंगल के लिख सब्सक्राइब कर देखो इन्टिरियर अंगल्स गोल सकते हैं इनको इन को इन्टिरियर आइंगल्स पर एक ही इसको बना लिया equation number 4 और इसको बना लिया equation number 5 इनको भी equate कर सकते हैं तो angle A plus angle D equal to angle B plus angle C अब इसमें से क्या कटेगा तो A और B हमने proof कर लिया ना मतलब वो equal है तो वो cut जाएगा इस बार एंगल C equal to angle D कटने का reason क्या है एंगल A equal to angle B तो यह हो गया second part प्रूफ यहां तक समझ में आई बात अब देखो थर्ड पार्ट में triangle ABC और BAD को congruent करना है और फॉर्थ पार्ट में diagonal AC equal to diagonal BD तो फॉर्थ पार्ट जो है वो तो ऐसे लिख दोगे ना CP CT से AC और BD देखो corresponding side है third part के लिए यह सर्फ बस हमको third part करना है fourth part तो CP CT लिख देंगे third part के लिए ABC और BAD triangle पहले बना ले तो ABD और BAC के लिए हमें यह मालुम चला कि diagonals join करने पड़ेंगे diagonals हमने इस तरीके से join कर लिया AC और BD को हमने join कर लिया क्योंकि triangle हमको ऐसे ही मिलेगा बिना join किये तो मिलेगा नहीं तो third part के लिए क्या करते हैं figure बहुत ही घिच-पिच हो गया है complicated दिख रहा हुआ तो हम इन दोनों triangles को बना लेते हैं अलग से ABC हमने बना लिया यह बहुत हमको फायदा करेगा बना लेंगे तो यह हो गया point A, यह हो गया B और यह हो गया C दूसरा triangle B, A, D भी बना लेते हैं फिर साफ साफ दिखने लगेगा कौन सी side equal है, कौन सा angle common है, क्या है तो यह हो गया A, B, D, पहले हम congruency figure में ही कर लेते हैं सबसे पहली चीज, A, B और A, B तो common दिख रहा है, सबको दिख रहा है A, B, A, B common? Yes, sir Yes, sir Angle A, complete angle A की बात हो दिए Angle A complete किस triangle में है, D, A, B में है D, A, B triangle में main figure देखो, D, A, B triangle में complete angle A है C, B, A में complete angle नहीं है, भले वहाँ पर vertex A है, बट angle A का इतना सा part है सिर्फ है ना, तो इस triangle में angle A और इस वाले triangle में C, B, A में complete angle B है Angle B यह angle equal होंगे, क्योंकि हमने equation 1 में उनको proof कर लिया है first part में Yes, sir Side हो गई, एक angle हो गया, आगे देखो A, D और B, C, यह सबसे पहले question में चिला रहे थे, कि equal है non parallel sites A, C और B, D यहाँ पर, sorry A, D और B, C यहाँ पर equal बता रहा था तो triangle में ही हमने side angle side देख लिया न सबको दिख रहे है side angle side Yes, sir Yes, sir सबसे पहले न, क्या करना, जब congruent करने हो triangles को तो figure में ही अपने cuts लगा लेना Side angle side है, angle side angle है, वहीं पर सोच लेना यह नहीं कि triangle बना लिया, आप लिखना शुरू कर दिया नहीं, पहले mind में plan कर लो कि क्या लिखना है उसके बाद लिखने में time बहुत कम लगेगा तो in triangle a, b, c and triangle b, a, d चलो लिखना शुरू करो सबसे पहले first cut वालों को लिखो a, b, equal to a, b, proper reason के साथ तो यह है common फिर angle a, b, c और उस triangle में इसका नाम कैसे लिखोगे ब, a, d यह हो गया angle a, equal to angle b, proof था और third b, c, equal to a, d इसका reason क्या लिखोगे, given तो triangle a, b, c यह congruent बन गया किसके triangle b, a, d के कौन सा reason है यह, चयान कौन सी ग्रैट एरिया है yes sir, सिर्फ बढ़ायो side angle side side angle side, side angle side तो यह हो गया third part proof और fourth part में a, c, equal to b, d, यहां से directly c, p, c, t है न yes sir b, d, इसका reason है c, p, c, t और यह हो गया fourth part proof पूरा question solved तो यह question एक perfect question है four marker, ठीक है न, यह four marker के लिए perfect question है copy कर लो पूरा इतना भी board पे है सब लिखना है, figure भी बनाने है rough figure यह छोटा वळा यह भी बनाना है तो part के अंदर, part one, part two, part three इस तरीके से, copy करो, copy करके inform करो exercise eight point one हमारी complete हो चुकी है चलते हैं theorem, next theorem है हमारा midpoint theorem फिर इसका converse करना है तो यह theorem की proving इतनी important नहीं है heading बनाओ midpoint theorem और यह statement copy करो मैं इसको समझाता हूँ, फिरम तूप करेंगे यह theorem क्या है statement में यह बोलता है the line segment joining mid points of two sides of a triangle is parallel to the third side जो statement है नो midpoint का exact statement इतना ही है इसमें कुछ और भी result add करना पड़ता है तो वो मैं करवाँगा इसमें बोलता क्या है वो समझो पहले एक triangle होगे statement I hope सबने लिख लिए लिख लिख लिए और आपिक-पिक-पिक-पिक कि राटा है जया है अगर हम DE को जोइन करें, यह जो लाइन सेग्मेंट मिलती है, DE, is parallel to the third side, तो इसका पूरा स्टेट्मेंट क्या होता है, parallel to third side, यह first part, is के बाद यह first part, parallel to third side, and second part, and it is half of the third side, चीखे, तो इसमें given क्या-क्या हो गया, वो समझो, देखो, सबसे पहले बात करते हैं, given part की, in triangle, A, B, C, D and E are midpoints, so D अगर midpoint है तो, A, D और B, D equal, E अगर midpoint है तो, A, E और E, C equal, इसमें दिया क्या है, A, D equal to B, D, and A, E equal to E, C, यह दो चीज़े equal given है, to prove, क्या proof करना है, तो दो चीज़े proof करनी है, first part, proof करना है, कि line segment, जो midpoints को join करती है, that is D, E, it will be parallel to the third side, third side कौन सी होगी, B, C, क्योंकि दो sides हमने A, B और A से use कर लिया है, उनका midpoints ले लिया है, तो line segment जब join करेंगे, तो यह जो line segment आ रही है न, यह third side के parallel होगी, पहला part यह हो गया, और इस line segment की जो length होगी, that will be half of third side, तो दो चीज़े होती है, midpoint theorem में, हम दोनों को use कर सकते हैं, जब भी यह situation मिलता हो, तो questions में हम क्या-क्या use कर सकते हैं, DE parallel to BC, और DE की length अगर कहीं पर चाहिए हो, तो half of BC यूज़ कर सकते हैं, इसमें होगा construction, क्या reason है construction का, कि फिर से हमारे पास कोई भी parallelogram नहीं है, सिर्फ एक side यह वाली parallel है, तो इसमें होगा construction, क्योंकि कोई भी हमारे पास parallelogram नहीं है, और जितनी भी properties हमने पढ़ी हैं, वो सारी parallelograms के लिए पढ़ी है, तो अभी हम बिल्कुल एक तरह से हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, हम क्या करें, parallelogram दिखेगा तो properties लगाएंगे, तो parallelogram बनाने के लिए हम करते हैं construction, देहो कैसे करते हैं, C से एक line draw करेंगे, C से एक line draw करेंगे, BD के parallel, C से line draw किया, BD के parallel, और D E को आगे extend करके, मान लिया हमने P पे meet कर रहे हैं, ये P point पे meet कर लिया, और ये हमने parallel बना दिया किसके, DB के या BD के, लिख लेते हैं construction, draw C P parallel to BD meeting DE extended at P, ये हो गया हमारा construction, टू प्रूफ ध्यान रखो, ये दो चीज़े हमको प्रूफ करनी है, पहली बात प्रूफ करना है, DEBC के parallel है, और दूसरा प्रूफ करना है, DEBC का half है, यही से start कर लेते हैं proving, हर एक चीज़ समझ में आएगी, ठीक है, बस मेरी बात को गौर से सुनना है, कहां पे क्या result आया, उसको mind में बिठाना है, लिखने वहला काम बिल्कुल भी नहीं करना है, जो लिखेगा उसको समझ नहीं आएगा, देखो यहाँ पे, यह triangle 1 देख रहे हो ना, और यह triangle 2 देख रहे हो, इन दोनों triangles को हमें करना है, congruent, mind में सोचो कैसे करेंगे, in triangle A, D, E, अपने अपने तीन points prepare कर लो, in triangle A, D, E, and triangle C, E, P, अपने-अपने points mind में ready कर लो, मैं पूछूँगा, क्या-क्या equal है, क्या-क्या नहीं है, कौन सा angle है, सब prepare कर लो, जिसका तीनों मिल जाए point, वो मुझे बता देगा, यहां मुझे सर तीनों मिल जाए points, अपने points अगर मिल गए तो मुझे बस इंफॉर्म कर दो कि सर मेरा तीनों पॉइंट्स रेटी है, अपके अबाट शेट से खराब हो गई, यह सर, अपने तो जिसको तीनों पॉइंट्स मिल जाते हैं, वो इंफॉर्म करे, अम मुझे मिल गए, और निशेट, चयन, आकाश, प्रितिका, परी, रागव, यह दो मिल रहे हैं, इसरा ढूंडो, इसरा ढूंडो निशेट, बहुत करीब हो, प्रितिका, परी अगर तीनों मिल गए हैं ना, तो उन तीनों को लिख के ट्रेंगल कॉन्गूएंट्स कर लो, वहाँ तक रुपके वेट करो, फोके सो, उसके लिए पहले यह गिवन वगेरह लिख लो, तक तक कॉपी कर लो, सपेश छोड़ दो, सपेश छोड़ दो, फिगर के लिए, और फिगर तो बना लिया होगा, इतना सपेश छोड़ दो, तो 5-6 लाइन और यह पहले प्रिपेर करके कॉन्गूरुएंट करके वहाँ वेट करो ओके सर्था सोचो सोचो राघाव सार्थार बहुत सिंपल है सर्थ मेरे वो में लिया पेल गया पक्का? येस सर्थार ठीक है तो ट्रेंगल कॉन्गूरुएंट करके वहाँ पे वेट करो मेरा चयन कितने मिले? अब बस एक मिला है बस एक मिला है? ओके क्रितिका है ना ये ए बी और सी पी पैरलल है तो डीपी ट्रांसवर्सल है पैरलल लाइन ट्रांसवर्सल का बहुत रिलेशनT पढ़े है एसी भी ट्रांसवर्सल होगी एवी और सी पी के लिए डीपी तो होगी ही एसी भी ट्रांसवर्सल है लाइनस एन अंगल में हमने इन सब कुश्शन में तो बहुत टाइम दिया है ना इन कॉंसेप्ट्स पे करेस्पॉंडिंग अंगल, अल्टरनेट अंगल वर्टिकली अपोजिट अंगल बहुत सारे ओप्शन्स हैं एक साइड बस ढूंडनी थी तो साइड तो एई और सी ही मिली कि आप दो अंगल ढूंड लो सर दो अंगल सर एक a is equals to निष्थ, no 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 कॉंपी पर लिखो बस बाप्कियों को सोचने दो चलो, time up निष्थ, बताओ सर अंगल AED is equal to angle CEP अराम अराम से रुको रुको आराम अराम से हाँ अंगल AED सभी फिकर को देखो इकल टू CEP येस सर रिजन है वर्टिकली अपोजिट अंगल एक्जाम में वियो यह नहीं लिखोगे वर्टिकली अपोजिट अंगल लिखना है एक्षी अप्ड़़ को अहां बताओ परी थर्ड यह जो यह जो इस एकोल सुपेट विए इस एकूल तो एसी रिसन वाई सब्सक्राइब करें तो यहां देखो गिवन है यह गिवन है तो ट्रेंगल हो गया है कॉन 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 से ट्रेंगल अब देखो यहां पर नाम कैसे लिख हो गया एंगल लेकि लिए एंगल से ऐकुल है तो अ से स्टार्ट यहें से स्टार्ट होगा एंगल के लिए एंगल पी अगरे कौया कि कैं लिए कौन सा ओगा एंधिक लेकॉंद ॥ाय। इसमें E, क्या? इसमें E, कॉमन है ना E, कॉमन है नहीं, नहीं है वर्टिकली अपोजिट है अंगली उस ट्रेंगल में लिपो ऊपर है इस ट्रेंगल में नीचे है, कॉमन नहीं है यह कॉनसे क्राइटेरिया से कॉन बुवेंट होगा? Anybody? अंगल, साइड अंगल हमने एक अंगल लिया है, बीच में साइड लिया है और यह अंगल लिया है तो यह A से क्राइटेरिया है A से रूल से ट्रेंगल कॉन्ग्रूवेंट हो जाते हैं अब देखो CPCT कैसे यूज करेंगे अब सारे लिखना बंद करो, यहां बे देखो बहुत सारी चीजें हमारे साथ आ जाएंगी CPCT में क्या क्या आ जाएंगी वो सुनो सबसे पहले यहां देखो AD साइड यह वाली देख रहे हो न AD साइड, first two vertices और first two vertices AD और CP equal CP CT first equation अब AD साइड AD साइड already BD के equal दिया हुआ था given AD और BD equal दिया था AD हमने CP के equal लिख लिया इन दोनों को combine करेंगे from one and two क्या होगा इसका result CP equal to BD अब CP BD equal हो गया और construction से हमने क्या किया था CP को parallel draw किया था PD के तो इसका result बताओ कौन बता सकता है sir DBCP is a parallelogram very nice so DBCP is a parallelogram तो DBCP अगर parallelogram हो गया opposite side जो दूसरा pair था न वह तो equal भी होगा parallel भी होगा भी किया है that DP is equal to BC यह अगरी करते हो दोनों मिल जाएंगे yes sir yes sir DP अगर BC के parallel है तो DP का part है DE वह भी parallel होगा यह तो हो गया first part proof यही करना था first part first part हो गया to BC अब equal to half of BC कैसे करोगे उसके लिए यह देखो DP को split करो क्या DP को हम DE plus EP लिख सकते हैं RHS को भी अब इस triangle की CP CT से हमको यह देखो यह भी मिल रहा है DE equal to CP BE equal to PE इक पर देखो CP CT से मिल रहा है DE और PE equal तो इसको भी क्या करते है DE और EP की जगा हम DE लिख लेते हैं This is equal to BC इसका region क्या लिखोगे DE equal to EP CP CT है CP CT है CP CT है ना यह बन गया twice DE equal to BC DE will be half of BC यह second part भी प्रूव हो गया तो midpoint theorem का यह भी outcome होता है यह भी outcome होता है कई बार हमको दोनों use करना पड़ता है और यह दोनों बहुत important है theorem सब को clear इसको सुंदर है नेटिंग में copy कर लो इसका converse भी करेंगे copy करके एक एक करके मुझे inform करते जाना तो अब है midpoint theorem का converse मैं सिर्फ समझा देता हूँ इसको solve करके अगली class पे आना है ठीक है midpoint theorem का converse मैं सिर्फ समझाओंगा यह तुम्हें पूरा घर से solve करके आना है इसकी statement लिखो जल्दी से 30 seconds में लिखो उपर heading मैंना के converse of midpoint theorem इसका statement copy करो मैं इसको सिर्फ समझाओंगा और अगली class पे मैं check करूंगा कौन-कौन करके आया कौन-कौन नहीं करके आया कौन-कौन नहीं करके आया क्याती Okay The line drawn through midpoint of one side one side midpoint theorem में क्या था दोनों side के midpoint दिये होते थे इसमें एक side का midpoint है the line drawn through midpoint of one side तो एक side A-B मान लिया उसका midpoint D मान लिया यहां से एक line draw करनी है line drawn through midpoint of one side of a triangle and parallel to another side तो यहां से जो line draw करोगे न D से D क्या है A-B का midpoint तो D से जो line draw करोगे वो line parallel to third side होनी चाहिए parallel to another side बोलाए तो मान लिया D से line draw किया इस तरीके से parallel to this side BC तो यह वाली जो line third side को intersect करेगी कही न कहीं पहली side तो A-B हो गई one side का मतलब मान लिया A-B parallel to another side another side का मतलब मान लिया BC तो फिर third side कौन सी बची third side बची AC तो third side bisect होगी जहां पे यह line उस side को cut करती है तो point E जो है यह हमको midpoint proof करना है अब देखो क्या-क्या दिया है तो एक side का midpoint दिया है given in triangle ABC D is midpoint of AB उसका mathematical meaning क्या हुआ AD equal to BD D is midpoint of AB यह तो English हो गया mathematical meaning क्या हुआ AD equal to BD और भी दिया है DE parallel to BC to prove तो इसमें एक ही चीज़ प्रूव करनी है क्या E is midpoint of AC अगर third side bisect हो रही है E पे तो mathematical meaning क्या हुआ AE और EC को equal कर दो हमारा काम हो जाएगा तो to prove में हमको AE equal to EC करना है construction यहाँ पे भी होगा क्योंकि कोई भी parallelogram हमको दिखने रहा है अब सुरो construction में आँख बंद करके नहीं करना मैं बताता हूँ पहले क्या क्या कर सकते हो construction वही सेम रहेगा पीछे वाले question की तरह तो एक तरीका यह हो सकता है जैसे हम पीछे वाले question में किये थे ABC यह triangle रहा यह DE है यह वाला midpoint दिया है और यह parallel दिया है तो एक जो तरीका होता है वो यह हो सकता है कि हम C से line draw करें parallel इस वाले के और इसको आगे extend करें तो इस वाले में भी हमको इन दोनों triangles को congruent करना पड़ेगा इन दोनों triangles को congruent नहीं कर सकते इन दोनों triangles को with this given information हम congruent नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते angles तो बहुत सारे equal है दोनों triangles में बट कोई भी side हम equal नहीं ले पाएंगे directly नहीं ले पाएंगे कोई भी side हम directly नहीं ले पाएंगे तो अगर इस midpoint वाली side को use करना चाहते है तो हम construction यहाँ से करेंगे जब यहाँ से करोगे तो क्या फायदा होगा देखो अभी फायदा दिख जाएगा इधर से अगर construction कर लिया ये वाली side इसके parallel वाल या P है तो इन दोनों triangles में एक side जो equal दी थी वो हम use कर सकते हैं दोनों side अलग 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 triangles में मिल जाती है तो एक side यूज कर लेंगे और बिना किसी परेशानी के दोनों triangles को बहुत इसली हम congruent कर सकते हैं अगर इस तरीके से करोगे तो हो जाएगा बट directly इन दोनों में कोई भी side common नहीं है अगर तुमने ऐसे कर लिया तो इस side को इसके equal करोगे फिर नीचे वाले को parallelogram proof करने के बाद ये opposite side equal करोगे फिर जाके ये दोनों side से equal मिलेगी बहुत लंबा फैल जाएगा ये ना ये मत करना इस तरीके से मत करना क्या करना? दो midpoint वाली side D है ना उसको use करने के लिए construction इधर से कर लेना तो construction देखो मैं note down करवा देता हूँ difference clear है दोनों में? इधर से क्यों नहीं करेंगे? Yes sir construction में देखो इस बार हम BP draw करेंगे parallel to CE meeting ED extended DE extended मतलब DE को extend करेंगे इधर से और ED का मतलब इधर से D की तरफ से extend होगा तो अभी हमने ED को extend किया है meeting AD extended at P यह हमने कर लिया construction अब इन दोनों triangles को जो मैंने ऐसे tick लगा है ना दोनों triangles इनको congruent करोगे एक side तो equal मिली गई है अब दो angles तुमें ढूडने है बहुत सारे angles equal मिल जाएंगे तो उस तरीके से यह hint है और इसको prove करके अगली class पे आना है आगे मैं कुछ भी बताऊंगा तो पुरा theorem इस solve हो जाएगा तो मैं बताना नहीं चाहता हूँ अगली class पे इसको solve करके आना है तो यह तुम्हें complete करना as an assignment ठीक है अगली class पे मिलते हैं तो exercise 8.2 हम complete करने का target रखेंगे अगली class पे 8.2 में 6 question है 6 या 7 है करके सीख क्यान है तो हम मिलते हैं next class पे next class last होगी quarter letter की उसके बाद हम को ही नया chapter स्टार्ट करेंगे ओके चलो टेक क्यार